नमस्कार दोस्तों, देखिए मित्रों, नेक्स्ट जो आज हमारा एनसीईआरटी की क्लास सिक्स का History का चैप्टर है, खुशहाल गांव और समृद्ध शहर, तो आज हम इसके बारे में पढ़ेंगे। तो आज पढ़ेंगे इसके बारे में, और इसके साथ ही जो लास्ट हमारी क्लास हुई थी एनसीईआरटी की, उसमें से आपको एक प्रश्न का जवाब देना है कि रामपुरवा जो स्थान है, जब हम अभिलेख के पढ़ रहे थे अशोक के बारे में, तो रामपुरवा जो अभिलेख है वो किस स्थान पर है? आपको राज्य का नाम बताना है, स्टेट का नाम बताना है, किस स्टेट में है रामपुरवा। तो आज हम आगे बढ़ते हैं। लोहार की दुकान पर प्रभाकर। प्रभाकर लोहारों को काम करते देख रहा था। एक छोटी सी बेंच पर कुल्हाड़ी और हंसिया जैसे कुछ औजार बेचने के लिए रखे थे। दूसरी ओर भट्टी जल रही थी। औजार बनाने के लिए दो लोहे, दो लोग लोहे की एक छड़ को गर्म कर उसे पीट रहे थे। प्रभाकर को यह सब बड़ा मजेदार लग रहा था। क्या है? लोहे के औजार और खेती। लोहे का प्रयोग आज एक आम बात है। लोहे की चीजें हमारी रोजमर्रा की जिंदगी का हिस्सा बन गई है। इस उपमहाद्वीप में लोहे का प्रयोग लगभग तीन हजार साल पहले शुरू हुआ था। तीन हजार साल से मतलब आज से तीन हजार साल है ये, दो हजार साल तो लगभग ये मानो, और हजार साल ईसा पूर्व, ईसा पूर्व के तो हो गए लगभग तीन हजार साल। और मैंने आपको पहले पता नहीं सैकड़ों बार ये चीज बता दी होगी कि लोहे की खोज जो है वो हजार ईसा पूर्व के आसपास होती है। ये एक डेडलाइन ध्यान में रखना, हजार ईसा पूर्व लोहे की खोज हो गई थी। महापाषाण कब्रों में लोहे के औजार और हथियार बड़ी संख्या में मिले हैं। इनके बारे में तुम अध्याय पांच में पढ़ चुके हो। ये देख रहे हैं आप, औजारों की सूची में इन चित्रों के नामों को चुनो। ये देखिएगा राइट में, हंसिया, कुल्हाड़ी, ये संडासी। तो करीब पच्चीस सौ वर्ष पहले लोहे के औजारों के बढ़ते उपयोग का प्रमाण मिलता है। इनमें जंगलों को साफ करने के लिए कुल्हाड़ियां और जुताई के लिए हलों के फाल शामिल हैं। अध्याय छह में तुमने पढ़ा कि लोहे के फाल के इस्तेमाल से कृषि उत्पादन बढ़ गया था। तो लोहे की खोज तो देखिए पूरे आप ये मान लीजिए कि एक ऐसी क्रांतिकारी खोज थी जिसने ना केवल इतिहास को बल्कि पूरे समाज को भी बदल के रख दिया। इतनी बड़ी एक क्रांतिकारी खोज के रूप में सामने आता है लोहा। तो जो हल के फाल हैं वो भी आप किससे बनने लगे थे? लोहे से बनेंगे। जंगलों को साफ करने के लिए कुल्हाड़ियां बन गई।
कृषि उत्पादन बढ़ाने के लिए उठाए गए अन्य कदम। सिंचाई। समृद्ध गांवों के बिना राजाओं तथा उनके राज्यों का बने रहना मुश्किल था। जिस तरह कृषि के विकास में नए औजार तथा रोपाई अध्याय छह में महत्वपूर्ण कदम थे, उसी तरह सिंचाई भी काफी उपयोगी साबित हुई। इस समय सिंचाई के लिए नहरें, कुएं, तालाब और कृत्रिम जलाशय बनाए गए थे। तो जब ये इस तरह की चीजों की खोज हुई, उसके बाद में यह हुआ कि कृषि का विकास जो है उसको और बेहतर तरीके से कैसे किया जाए। तो कृषि का विकास देखिए, एक तो उसके क्या होने चाहिए, उपयोगी मैदान होने चाहिए, उपजाऊ मैदान। तो अब मान लीजिए मैदान भी उपजाऊ है, लेकिन मैदान उपजाऊ है और वहां पानी की इतनी बड़ी कोई व्यवस्था नहीं है, तो उसके लिए हम क्या इंतजाम कर सकते हैं? तो उसके लिए फिर जैसे मान लीजिए ये नहरें हैं, कुएं हैं, तालाब हैं, कोई कृत्रिम जलाशय हैं, तो फिर ये बनाए गए थे। जैसे आज गंगानगर हनुमानगढ़ है, वहां 95% जो खेती है वो किससे होती है? नहरों से होती है। तो नहरें बनाई गई, तो सिंचाई के लिए अलग अलग चीजों का प्रयोग किया गया इनका। और इसीलिए आप देख लीजिएगा कि जो बीकानेर के महाराजा थे, महाराजा गंगा सिंह जी, तो उनको आधुनिक भागीरथ कहा जाता है। तो वो जो नहर उन्होंने बनाई थी, गंग नहर, 1927 में वो नहर लेकर के आगे थे इस मरुस्थल क्षेत्र में। तो बहुत बड़ा उपयोग है जहां सिंचाई के लिए डायरेक्ट इस तरह की व्यवस्था नहीं हो आसपास, और नदियां जो है वो दूर बह रही हो, क्योंकि आप राजस्थान के अंदर भौगोलिक रूप से राजस्थान को देखेंगे तो पूर्वी राजस्थान में तो फिर भी नदियां हैं, दक्षिण में मान लीजिए दक्षिण और दक्षिण पूर्व वाला और पूर्व की तरफ का जो क्षेत्र है, इस क्षेत्र में तो फिर भी नदियां आपको खूब मिल जाएगी। लेकिन पश्चिमी राजस्थान की बात करें तो नाम मात्र की नदियां हैं, जो केवल नाम के लिए नदियां हैं, और वो भी जो अच्छे से नहीं बहती, कहीं बीच में सूख जाएगी, कहीं फिर दिखाई देगी, फिर गायब हो जाएगी। तो इसलिए पश्चिमी राजस्थान में ये समस्या आती है। इस चार्ट में तुम्हें सिंचाई से आए परिवर्तन दिखाए गए हैं, खाली स्थानों में सही वाक्य भरो। तो, तो ये जो खाली स्थान है, अब देखिए इसको आपको भरना है, आप कैसे भरोगे इसको? ये चार सेंटेंस इन्होंने दिए हैं और ये आठ नंबर तक यहाँ है, फिर नौवां आगे जो स्थान है वो इसमें खाली है। ये देखिए, तो ये चार सेंटेंस आपको भरने हैं इसमें। आप कैसे भरोगे, आप भरिए इसको। ये देखिएगा, राजा को सेना, महल और किले बनवाने के लिए धन चाहिए। वे किसानों से क्या लेते हैं? कर लेते हैं टैक्स।
तो अब यहाँ तीसरे में क्या भरा जाएगा? और फोर्थ में है कि यह सिंचाई से ही संभव था, तो तीसरे में क्या आएगा इसमें? क्या लोगों द्वारा परिश्रम किया गया, किसानों को लाभ मिला, कर अदा करने के लिए किसानों को उत्पादन बढ़ाना था, यह होगा। वे किसानों से क्या लेते थे? कर लेते थे, और कर अदा करने के लिए किसानों को उत्पादन बढ़ाना था। तो ये तीन नंबर में आ जाएगा यहाँ पर। और यह किससे संभव था? सिंचाई से ही संभव था। तो फिर जो राजा थे, राजाओं ने क्या किया? सिंचाई की योजना बनाई और धन खर्च किया। तो पाँच नंबर पे ये लास्ट वाला सेंटेंस आ जाएगा यहाँ पर, लोगों द्वारा परिश्रम किया गया। छह नंबर पे यह आ जाएगा परिश्रम वाला, कृषि उत्पादन बढ़ा, राजस्व भी बढ़ा। और अब लास्ट में जो नौवां खाली इन्होंने छोड़ा है उसमें क्या आ जाएगा? किसानों को लाभ मिला, क्योंकि अब उत्पादन की अनिश्चितता घटी। क्योंकि जो मानसून पर तो व्यक्ति इतना निर्भर नहीं रह सकता अगर सिंचाई की व्यवस्था है तो। आज भी आप देख लीजिए गाँव में पहले जब सिर्फ बारिश पर डिपेंड थे, और उसके बाद में अगर वहाँ कोई नहर आ गई, या जैसे अगर उन्होंने बना लिया, कुआँ बना लिया कोई, या और कोई पानी का इंतजाम कर लिया सिंचाई के लिए, तो उत्पादन की अनिश्चितता घटी। इसलिए घटी कि अब मान लीजिए बारिश नहीं भी हुई या कम हुई तो भी वो सिंचाई से जो है वो उसमें जितनी आवश्यकता होती थी पानी की उतनी पूर्ति कर सकते थे। नेक्स्ट आता है गाँव में कौन रहते थे। इस उपमहाद्वीप के दक्षिणी और उत्तरी हिस्सों के अधिकांश गाँव में कम से कम तीन तरह के लोग रहते थे। तमिल क्षेत्र में बड़े भूस्वामियों को वेला वेला और साधारण जो हलवाओं को उणवार और भूमिहीन मजदूर दास, कडेसियार और अदिमई कहलाते थे। तो ये तीन जो है इनका विभाजन किया गया है। तो क्या थी ये तीन कैटेगरी थी। जो बड़े भूस्वामी थे, जो खुद मालिक थे जमीन के, बड़े भूस्वामी जिनके पास काफी जमीन होती थी, उनको वेला कहते थे। और साधारण जो होते थे हलवाए, उनको कहते थे उणवार। और जिनके पास कोई भूमि वगैरह नहीं होती थी, भूमिहीन मजदूर दास, तो उनको कडेसियार और अदिमई कहते थे। देश के उत्तरी हिस्से में गाँव का प्रधान व्यक्ति ग्राम भोजक कहलाता था। अक्सर एक ही परिवार के लोग इस पद पर कई पीढ़ियों तक बने रहते थे।
यानी कि यह पद क्या था? आनुवांशिक था। ग्राम भोजक के पद पर आमतौर पर गाँव का सबसे बड़ा भूस्वामी होता था और साधारणतया इनकी ज़मीन पर इनके दास और मजदूर काम करते थे। इसके अतिरिक्त प्रभावशाली होने के कारण पराय राजा भी कर वसूलने का काम इन्हें ही सौंप देते थे। ये न्यायाधीश का और कभी-कभी पुलिस का भी काम करते थे। ग्राम भोजकों के अलावा अन्य स्वतंत्र कृषक भी होते थे, जिन्हें गृहपति कहते थे। इनमें ज़्यादातर छोटे किसान होते थे। इसके अतिरिक्त कुछ ऐसे स्त्री पुरुष थे जिन्हें के पास अपनी ज़मीन नहीं होती थी। इनमें दास कर्मकार आते थे, जिन्हें दूसरों की ज़मीन पर काम करके अपनी जीविका चलानी पड़ती थी। तो आपको जो ऊपर बताई थी, जो अलग अलग विभाजन बताया था, उसी प्रकार से ये उत्तर के अंदर इस प्रकार से विभाजन था, जो बड़े भूस्वामी होते थे तो मुख्य रूप से उनको नियुक्त करते थे ग्राम भोजक के पद पर। और ये एक तरह से पद कैसा होता था, आनुवांशिक होता था कि उसकी जो संतान है वो भी आगे ग्राम भोजक ही बनेगी। और राजा जो होता था वो टैक्स वसूलने का काम भी इनको सौंपता था। ये न्यायाधीश का, पुलिस का काम भी करते थे। कुछ स्वतंत्र कृषक होते थे, यानी जिनके पास बहुत ज़्यादा जमीनें नहीं होती थी, छोटे किसान, उनको कहते थे गृहपति। और तीसरे होते थे कर्मकार, जिनकी अपनी कोई ज़मीन नहीं होती थी। अधिकांश गाँवों में लोहार, कुम्हार, बढ़ई तथा बुनकर जैसे कुछ शिल्पकार भी होते थे। और ये देखिए, ये पूरी जो व्यवस्था है, इस व्यवस्था के कारण ही जो गाँव है वो पहले क्या हुआ करते थे, आत्मनिर्भर गाँव होते थे हिंदुस्तान के। क्योंकि यहाँ जो किसान हैं क्या करते थे, खेती करेंगे। लोहार भी होता था उस गाँव में, कुम्हार भी होता था, बढ़ई भी होता था, बुनकर भी होता था, जैसे सुनार भी होता था, मोची भी होता था। आज भी आप गाँव में चले जाएँगे तो आपको गाँव के अंदर काफी हद तक कोई ना कोई मिल जाएगा। लोहार का एक घर तो मिलेगा ही मिलेगा आपको। एक दो घर लोहार के होते थे, एक कुम्हार का होता था, एक दो घर तो कम से कम होते ही थे। तो पहले जो है वो वस्तु विनिमय अधिक होता था। जैसे मान लीजिए कोई किसान है, उसके पास अनाज है, तो अनाज उसने 20 किलो अनाज अगर इसको दे दिया कुम्हार को, और कुम्हार ने इसके बदले में इसको पाँच घड़े या दस घड़े जो है वो दे दिए, तो इस प्रकार से एक दूसरे की जो आवश्यकताओं की पूर्ति पहले होती थी। फिर बाद में भविष्य में क्या होता है कि यहाँ अंग्रेज आते हैं और अंग्रेजों को इन बुनकरों से, बढ़ई से, कुम्हार से, लोहार से कोई लेना देना नहीं था, सुनार से, किसी से भी। उनको सिर्फ यहाँ की जमीन से जो है वो क्या चाहिए था, अन्न चाहिए था, या उनको जो खेती अपने व्यापारिक लाभ के लिए करवानी थी, वो ही उनको करवानी थी यहाँ पे। तो इन सब लोगों के जो रोज़गार हैं दूसरे, वो क्या कर दिए गए, बंद कर दिए गए और सब लोगों को एक ही चीज़ में लगा दिया गया, केवल खेती करने में, किसानी में। तो जब एक साथ इतने लोगों के पास में जब सिर्फ़ एक ही काम रहेगा किसानी का, तो निश्चित सी बात है कि ज़मीन तो पड़ेगी कम, लोग होंगे ज़्यादा, लोगों की जो आवश्यकताएँ थी वो पूरी नहीं होगी, बेरोजगारी बढ़ेगी। तो इस प्रकार से अंग्रेज़ों ने जो यहाँ की व्यवस्था थी, जो यहाँ के आत्मनिर्भर गाँव थे, ये डिटेल में जब इंडियन हिस्ट्री में पढ़ते हैं कि अंग्रेज़ जब यहाँ आते हैं तो वो देख के हैरान रह गए थे कि यहाँ के गाँवों को किसी से कुछ मांगने की आवश्यकता ही नहीं है, ये है कैसे इतना इतना ज़्यादा ये आत्मनिर्भर कैसे हैं। तो सबसे पहले उन्होंने यही टारगेट किया कि ये जो आत्मनिर्भरता है इनकी, इसको खत्म किया जाए, क्योंकि जो आवश्यकताएँ थी आपकी वो सारी उसी गाँव से पूरी हो जाती थी। प्राचीनतम तमिल रचनाएँ, तमिल की प्राचीनतम रचनाओं को संगम साहित्य कहते हैं। इनकी रचना करीब 2300 साल पहले की गई। इन्हें संगम इसलिए कहा जाता है क्योंकि मदुरे, ये मानचित्र सात पर में कवियों के सम्मेलनों में इनका संकलन किया जाता है। तो ये देखिए जो एक संगम ये होता है और उस समय ये साहित्य रचे गए, तो उसे हम कहते हैं संगम साहित्य। गाँव में रहने वालों के जिन तमिल नामों का उल्लेख यहाँ किया गया है वे संगम साहित्य में पाए जाते हैं। वो जो नाम आपने ऊपर देखे हैं सभी। नगर क्या कहती है कहानियाँ, यात्रा विवरण, मूर्ति कलाएँ और पुरातत्व। तुमने जातकों के बारे में सुना होगा, ये वो कहानी है जो आम लोगों में प्रचलित थी। बौद्ध भिक्षुओं ने इनका संकलन किया। यहाँ एक जातक कथा दी गई है जिसमें यह बताया गया कि एक निर्धन किस तरह से धीरे धीरे धनी बन जाता है। एक निर्धन की की चतुराई। एक शहर में एक गरीब युवक रहता था। उसके पास एक मरे चूहे के अलावा कुछ नहीं था। उसने उस चूहे को एक सिक्के में एक भोजनालय वाले की बिल्ली के लिए बेच दिया। फिर एक दिन बड़ी ज़ोर की आंधी आई। राजा का बगीचा टूटी टहनियों और पत्तों से भर गया। उनका माली इसे साफ़ करने की बात से परेशान हो उठा। युवक ने मालिक से कहा कि अगर लकड़ियाँ और पत्ते उसे मिल जाएँ तो वह बगीचे की सफ़ाई कर सकता है। माली तुरंत मान गया। युवक ने पास खेल रहे बच्चों को यह कहकर इकट्ठा कर लिया कि प्रत्येक टहनी और पत्ते के बदले में उन्हें एक एक मिठाई मिलेगी।
देखते ही देखते उन्होंने बगीचे से एक एक तिनका चुनकर गेट के पास इकट्ठा कर लिया। अब ये जो बच्चे होंगे ये कौन सी अवस्था के होंगे? आपके सिलेबस में साइकोलॉजी भी है। आप बताओ, आप जिस शिक्षक भर्ती की भी तैयारी कर रहे हो तो साइकोलॉजी तो आपके सबके है। अंदाज से बताओ कि ये कौन से बच्चे होंगे जो मान गए होंगे मिठाई के लालच में? ये बाल्यावस्था के बच्चे हैं। तो तभी उधर से राजा का कुम्हार बर्तनों को पकाने के लिए ईंधन की तलाश में गुजरा। उसने पूरे ढेर को खरीद लिया। इस तरह युवक के पास कुछ और पैसे हो गए। अब उस युवक ने एक और यो, योजना बनाई। एक बड़े बर्तन में पानी भरकर वह नगर के द्वार पर गया और वहाँ उसे घास काटने वाले 500 लोगों को पानी पिलाया। खुश होकर उन लोगों ने कहा कि तुमने हमारे लिए इतना अच्छा काम किया, बताओ अब हम तुम्हारे लिए क्या कर सकते हैं। तो उसने कहा, मैं आपको यह तब बताऊँगा जब मुझे आपकी सहायता की जरूरत होगी। उसके बाद उसने एक व्यापारी से दोस्ती की। एक दिन व्यापारी ने बताया कि कल एक घोड़े का व्यापारी 500 घोड़ों के साथ शहर में आ रहा है। यह सुनकर उस युवक ने उन घास काटने वालों के पास जाकर कहा, कृपया तुम सब एक एक घास का गटर मुझे दे दो और अपनी घास तब तक मत बेचो जब तक कि मेरी न बिक जाए। उन्होंने उसे घासों के 500 गटर दे दिए। जब घोड़े के व्यापारी को कहीं भी घास न मिली तो उसने उस युवक की घास 1000 सिक्के में खरीद ली। इस कहानी में आए व्यक्ति के व्यवसायों की सूची बनाओ। प्रत्येक के लिए यह तय करो कि वे कै शहर में, ख गाँव में या फिर गए शहर तथा गाँव दोनों में रहते थे। घोड़े का व्यापारी शहर क्यों आया और ये बाकी चीजें। तो ये आपसे यह बताना चाहते हैं कि किस तरह से जैसे जातक कथाएँ जो है, बहुत अच्छी अच्छी कथाएँ हैं, बहुत अच्छी अच्छी कहानियाँ हैं ये। तो आपने देखा कि कोई व्यक्ति अपनी बुद्धि से और अपनी मेहनत से और लगन से जो चाहे वो हासिल कर सकता है। कई व्यक्ति जो है वो पूरी जिंदगी ही रोते रहते हैं कि मेरे पास कुछ नहीं है, मैं गरीब हूँ, मैं गरीब हूँ। एक युवा जब इस तरह की बात कहता है, बीस पच्चीस बीस साल का युवा, पच्चीस साल का युवा, तीस तीस साल का युवा जब इस तरह की बात कहता है तो वो चीज उसे शोभा नहीं देती। उसे ईश्वर ने युवावस्था दी है और युवावस्था वो अवस्था है जब आप जो चाहे इस दुनिया में हासिल कर सकते हो। हाथ पाँव सही सलामत हैं, ईश्वर ने बुद्धि दी है, उस बुद्धि को उपयोग में लगाओ और अपनी मेहनत करो। तो देखिए, लाइफ में सक्सेस होने के लिए कुछ बहुत सारी चीजें नहीं चाहिए होती है, दो चार चीजें हैं और वो ऐसी चीज है जो ईश्वर ने सबको दी है। मेहनत, लगन, दिमाग, ये हर इंसान के पास में है। अब दिमाग कोई 19-20 हो सकता है किसी का, पर ऐसा तो नहीं है कि बिल्कुल ही आ, सारी दुनिया में लोग ऐसे ही हैं कि दिमाग ठप पड़े हैं सबके, ऐसा तो नहीं है। तो इसके दम पर इंसान जो इस दुनिया में चाहे वो सब कुछ हासिल कर सकता है। प्राचीन नगरों के जीवन के बारे में हमें कुछ अन्य स्रोतों से भी पता चल सकता है। शहरों, गांव या फिर जंगलों के जीवन में जुड़ी घटनाओं को मूर्तिकार कलात्मक ढंग से उकेरते थे। इन मूर्तियों को ऐसी इमारतों की रेलिंग, खंभों या प्रवेश द्वारों द्वारा सजाया जाता था जहां लोग आते थे। ये देखिए क्या है ये, दिल्ली में मिला वलय कूप। तो कुएं हैं ये जो कैसे होते थे, वलयदार। वलयदार मतलब छल्लेदार भी आप इनको कह सकते हो, वलयदार या छल्लेदार। ये इस प्रकार से देखिए कैसे बने हुए यूं। अब इसके बारे में और आगे लिखा हुआ है। और बाकी इधर ये जो इस साइड है सांची की मूर्तिकला, यह मध्य प्रदेश स्थित सांची के स्तूप की मूर्तिकला का नमूना है। इसमें शहर के जीवन का एक दृश्य है। तुम अध्याय बारह में सांची के बारे में पढ़ोगे। इन दीवारों को देखो, क्या वे ईंट की बनी है या फिर लकड़ी या पत्थर से? क्या इसकी रेलिंग लकड़ी की बनी है? इन इमारतों की छतों का वर्णन करो। ये आगे भी आएगा सांची वाला। अध्याय छह में वर्णित अनेक शहर महाजन पदों की राजधानी थे। जैसा कि तुमने पढ़ा कि इनमें से कुछ शहर परकोटों से घिरे हुए थे, जो एक तरह से चार दीवारी। जैसा कि तुम ऊपर के चित्र में देख रहे हो, अनेक शहरों में ये वलय कूप मिले हैं। ये वलय कूप यानी जो वलयदार ये क्या थे, कुएं थे, ये गुसलखाने, नाली या कूड़ेदान के लिए प्रयुक्त होते थे। और प्राय ये वलय कूप कहाँ होते थे, लोगों के घरों में होते थे। तो जो वलयदार कुएं हैं इस तरह से छल्लेदार बने हुए, ये बने हुए हैं जो। अब ये वलयकूप वाले में से आपके बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है इसमें। जैसे मान लीजिए आपके क्वेश्चन ये बना कि वलयकूप का उपयोग निम्नलिखित में से किया जाता था, किसके लिए किया जाता था? ए ऑप्शन में दे दिया जैसे सिंचाई के लिए, बी ऑप्शन हो गया वस्त्र धोने के लिए, कपड़े धोने के लिए, सी ऑप्शन में अगर दे दिया नहाने के लिए, ये प्रश्न आया हुआ भी है पहले, और डी ऑप्शन में यह दे दिया जल निकास के लिए।
तो नाम इसका कूप है, यानी कुएँ हैं कि वल्लेदार कुएँ या वल्ले कूप। लेकिन कुएँ नाम आते ही दिमाग में आता है कि उसमें खूब सारा पानी होता होगा, बाल्टी डाल के पानी निकालते होंगे और काम में लेते होंगे। ये वल्य कूप, छल्लेदार कुएँ जो हैं, इसका मुख्य रूप से उपयोग किसके लिए होता था? तो डी होता था इसका जल निकास के लिए। ना ये सिंचाई है, ना वस्त्र धोने के लिए, ना नहाने के लिए। ये देखिए गुसलखाना या नाली या कूड़ेदान, तो जल के निकास के लिए इस तरह के घरों में ये कूप बने होते थे। और मौर्य काल के अंदर आपको ये वल्लेदार जो कुएँ हैं ये इस तरह के मिलते हैं। फ़र्स्ट ग्रेड में पिछली बार जो फ़र्स्ट पेपर था उसमें यह प्रश्न पूछा गया था, मौर्य काल से संबंधित था, वल्लेदार कुओं से संबंधित। तो आपने ऊपर पढ़ाई है कि मगध साम्राज्य के अंदर जो ये महाजनपद काल में, तो महाजनपद काल के अंदर फिर बाद में मगध साम्राज्य तो था ही पहले भी, मौर्य काल 322 ईसा पूर्व से शुरू होता है। तो महाजनपद काल के अंदर और मौर्य काल में ये इस तरह के वल्लेदार कुएँ थे, ये प्रयोग किए जाते थे। महलों, बाजारों या आम घरों के अवशेष बहुत कम मिले हैं। संभवतः लकड़ी, मिट्टी या कच्ची ईंटों या छप्पर से बने होने के कारण ये ज्यादा समय तक टिक ना पाए हों। भविष्य में पुरातत्वविद इनकी खोज कर सकते हैं। प्राचीन शहरों के बारे में वहाँ गए नाविकों और यात्रियों के विवरणों द्वारा भी पता चलता है। ऐसा ही एक विस्तृत विवरण किसी अज्ञात यूनानी नाविक का है। क्या है कि जिन जिन पतनों पर वह गया उन सभी के बारे में उसने लिखा है। तो ये बात की बात है, अभी देखते हैं इसको। बेरी गाजा भरूच का यूनानी नाम क्या है इसकी कहानी कि बेरी गाजा की संकरी खाड़ी में समुद्र से आने वालों के लिए नाव चला पाना बहुत मुश्किल होता है। राजा के द्वारा नियुक्त कुशल और अनुभवी स्थानीय मछुआरे ही यहाँ जहाज ला सकते थे। बेरी गाजा में शराब, तांबा, टीन, सीसा, मूँगा, पुखराज, कपड़े, सोने और चांदी के सिक्कों का आयात होता था और हिमालय की जड़ी बूटी, हाथी दांत, गोमेद, कार्निलियन, सूती कपड़ा, रेशम और इत्र यहाँ से निर्यात होता था। राजा के लिए व्यापारी विशेष उपहार लाते थे। चांदी के बर्तन, गाय, किशोर, सुंदर औरतें, अच्छी शराब और उत्कृष्ट महीन कपड़े शामिल थे। तो व्यापारी उपहार में ये जो इस तरह की चीजें हैं ये राजा के लिए लेकर के आया करते थे। तो बेरी गाजा का आप कितना अच्छा आपके प्रश्न बनाया है कि भरूच का जो है वो यूनानी नाम क्या है, तो बेरी गाजा।
और ये देखिए मैप में भरूच, ये भरूच कहाँ है? ये रहा गुजरात में। यहाँ नीचे सूरत है, ये भरूच है, इधर ये भावनगर है। और तो ये बंदरगाह के रूप में जो है यहाँ प्रयोग किया जाता था। यहाँ से जो भी मान लीजिए जहाज आ रहे हैं अरब सागर से, इधर अलग अलग देशों से जो आ रहे हैं, तो यहाँ उतरते थे, फिर उनको कैसे करके लेके आया जाता था और सामान जो है वो उतारा जाता था। नेक्स्ट आता है सिक्कों के बारे में कि प्रश्न नब्बे पर दी गई कहानी में तुमने देखा कि किस तरह सिक्कों के आधार पर संपत्ति का मूल्यांकन किया जाता था। वो जो जातक कथा वाली हमने देखी। पुरातत्वविदों को इस युग के हजारों सिक्के मिले हैं। सबसे पुराने थे आहत सिक्के, जो करीब 500 साल चले, जिसका चित्र नीचे दिया गया है। तो चांदी या सोने के सिक्कों पर विभिन्न आकृतियों को आहत कर बनाए जाने के कारण, जैसे ठप्पा होता है उस तरह से उस पर बनाए जाने के कारण इनको हम कहते थे आहत सिक्का। तो करीब 500 साल चलते हैं आहत सिक्के। सोने या चांदी के सिक्कों पर विभिन्न आकृतियों को बनाए जाने के कारण आहत कर, यानी उसको दबा के, उसको पीट करके, इस तरह से जो है ये बनाए जाते थे। जैसे आप देख रहे हैं इस पर इस प्रकार से आकृतियां बना करके। नेक्स्ट पॉइंट है नगर अनेक गतिविधियों के केंद्र। अक्सर नगर कई कारणों से महत्वपूर्ण हो जाते थे। उदाहरण के लिए मथुरा को देखो। अब ये नेक्स्ट जो चैप्टर आएंगे उसमें है ये मानचित्र सात पृष्ठ एक सौ तेरह। यह 2500 साल से भी ज्यादा समय से एक महत्वपूर्ण नगर रहा है, क्योंकि यह यातायात और व्यापार के दो मुख्य रास्तों पर स्थित था। इसमें से एक रास्ता उत्तर पश्चिम से पूर्व की ओर और दूसरा उत्तर से दक्षिण की ओर जाने वाला था। ये देखिए इस मैप में ये मथुरा है, तो एक रास्ता उत्तर से दक्षिण की ओर और यूं उत्तर पश्चिम से पूर्व की ओर। तो इस क्षेत्र से उत्तर पश्चिम से मतलब इस तरफ से पूर्व की ओर यूं, तो एक महत्वपूर्ण केंद्र हो गया इस समय यातायात और व्यापार के लिए। शहर के चारों ओर किलेबंदी थी, इसमें अनेक मंदिर थे। आसपास के किसान और पशुपालक शहर में रहने वालों के लिए भोजन जुटाते थे। मथुरा बेहतरीन मूर्तियां बनाने का भी केंद्र था। लगभग 2000 साल पहले मथुरा कुषाणों की दूसरी राजधानी बना।
इस बारे में तुम अगले अध्याय में पढ़ोगे। मथुरा एक धार्मिक केंद्र भी रहा है। यहाँ बौद्ध विहार और जैन मंदिर है और यह कृष्ण भक्ति का भी एक महत्वपूर्ण केंद्र था। तो कुषाणों की दूसरी राजधानी बना है मथुरा। मथुरा में परस्तर खंडों और मूर्तियों पर अनेक अभिलेख मिले हैं। आमतौर पर ये संक्षिप्त अभिलेख हैं जो स्त्रियों और पुरुषों द्वारा मठों या मंदिरों को दिए जाने वाले दान का उल्लेख करते हैं। प्राय शहर के राजा, रानी, अधिकारी, व्यापारी, शिल्पकार इस प्रकार के दान करते थे। उदाहरण के लिए मथुरा के अभिलेख में सुनारों, लोहारों, बुनकरों, टोकरी बुनने वालों और माला बनाने वालों और इत्र बनाने वालों के उल्लेख मिलते हैं। तो बेसिक सी जानकारियाँ हैं, इंफॉर्मेशन है, तो थोड़ा ध्यान में रख लीजिए इसको। शिल्प और शिल्पकार। पुरा स्थलों से शिल्पों के नमूने मिले हैं। इनमें मिट्टी के बहुत ही पतले और सुंदर बर्तन मिले हैं जिन्हें उत्तरी काले चमकीले पात्र कहा जाता है, क्योंकि ये ज्यादातर उपमहाद्वीप के उत्तरी भाग में मिले हैं तथा ये प्राय काले रंग के होते हैं और इनमें एक खास चमक होती है। ध्यान रहे कि अन्य दूसरे शिल्पों के अवशेष नहीं बचे होंगे। जैसा कि विभिन्न ग्रंथों से हमें पता चलता है कि कपड़े का उत्पादन बहुत महत्वपूर्ण था। उत्तर में वाराणसी और दक्षिण में मदुरै इसके प्रमुख केंद्र थे। यहाँ स्त्री पुरुष दोनों काम करते थे। अनेक शिल्पकार और व्यापारी अपने अपने संघ बनाने लगे थे जिन्हें श्रेणी कहते थे। शिल्पकारों की श्रेणियों का काम प्रशिक्षण देना, कच्चा माल उपलब्ध कराना और तैयार माल का वितरण करना था, जबकि व्यापारियों की श्रेणियाँ व्यापार का संचालन करती थी। तो अभी व्यापार से संबंधित है कि शिल्प और शिल्पकार, तो ये जो संघ बनाते थे शिल्पकार और व्यापारी, उसको हम श्रेणी कहते थे। और व्यापारियों की जो श्रेणियाँ हैं वो व्यापार का संचालन करती थीं। श्रेणियाँ बैंकों के रूप में काम करती थी, जहाँ लोग पैसे जमा रखते थे। इस धन का निवेश लाभ के लिए किया जाता था। उससे मिले लाभ का कुछ हिस्सा जमा करने वालों को लौटा दिया जाता था या फिर मठ आदि धार्मिक संस्थानों को दिया जाता था। तो पूरी तरह से एक बैंकिंग व्यवस्था जो था उस तरह से यहाँ ये देखने को मिलता है। तो जैसे बैंक में आज पैसे जमा करते हैं, वैसे ही श्रेणियों में लोग बैंक के रूप में जमा करते थे।
सूत कातने और बुनने के नियम, ये नियम अर्थशास्त्र के हैं। अध्याय आठ में अर्थशास्त्र का उल्लेख किया गया है। इसमें वर्णन किया गया है कि किस प्रकार एक विशेष पदाधिकारी की देखरेख में कारखानों में सूत की कताई और बुनाई की जाती थी। ऊन, पेड़ों की छाल, कपास, पटवा, सन को तैयार करने के काम में विधवाओं, सक्षम असक्षम महिलाओं, भिक्षुणियों, वरदा वेश्याओं, राजा की अवकाश प्राप्त दासियों, सेविकाओं और अवकाश प्राप्त देवदासियों को लगाया जा सकता है। इन्हें इनके काम और गुणवत्ता के अनुसार पारिश्रमिक देना चाहिए। जिन महिलाओं को बाहर निकलने की अनुमति नहीं है, वे अपनी दासियों को भेजकर कच्चे माल को मंगवा सकती है और फिर तैयार माल उन्हें वापस भिजवा सकती हैं। जो औरतें कारखाने तक जा सकती है, उन्हें अपना माल कारखाने तक तड़के ले जाना पड़ता था, जहां उन्हें पारिश्रमिक मिलता था। इस समय माल को अच्छी तरह जांचने के लिए रोशनी रहती है। अगर निरीक्षक उस औरत की तरफ देखता है या इधर उधर की बातें करता है तो उसे सजा मिलनी चाहिए। देखिए, इस चीज का भी उल्लेख किया गया है इसमें। कई आदमियों की क्या होती है, मुंह मुंह फाड़ने की आदत होती है, यानी महिलाएं सड़क से निकले, कहीं भी उनको दिखे राह चलते हुए, तो उनका एक ही काम होता है, मुंह फाड़ते रहना, उनको देखते रहना। तो यहां उसके लिए भी यह प्रावधान किया गया है कि अगर देखता है या इधर उधर की बात करता है तो उसे सजा मिलनी चाहिए। और अब तो लॉ के अंदर भी इसको आज के समय में भी प्रावधान कर दिया गया है कि इतने सेकंड तक अगर कोई पुरुष या इतने मिनट तक लगातार अगर घूरता है तो उस पर भी धारा लगती है। अगर औरत ने अपना काम पूरा नहीं किया तो उसे जुर्माना देना होगा, इसके लिए उसका अंगूठा भी काटा जा सकता है। तो दोनों के लिए देखिए प्रावधान, अगर कोई महिला ने अपना काम पूरा नहीं किया है तो उसको जुर्माना देना होगा या उसके लिए अंगूठा भी काटा जा सकता है। ये कहाँ उल्लेख है ये चीजें, ये अर्थशास्त्र में है कि ऐसा होना चाहिए। अब आता है सूक्ष्म निरीक्षण अरिका मेडू। तो अरिका मेडू पांडिचेरी में, तो इसको ढूंढो, पृष्ठ 113 जो है इसमें देखिए कहाँ है अरिका मेडू, इसमें देखिए मैप में ये रहा अरिका मेडू।
प्रश्न में रोम के बारे में दी जानकारी पढ़ो। लगभग 2200 से 1900 साल पहले अरिकामेडु एक पतन था, यानी पतन क्या है यहाँ? बंदरगाह है। तो पतन होता है कि किसी चीज का डाउन, पतन जाना, और यहाँ पतन से मतलब पोर्ट से है, यानी बंदरगाह से। तो बंदरगाह जो होंगे वो कोई वो देश के कोई बीच में तो होगा नहीं, बंदरगाह कहाँ होंगे? जो समुद्र के किनारे वाले भाग हैं। जैसे इस प्रकार से भारत से दक्षिण की बात करें तो यहाँ आपको जो भी बंदरगाह के लिए उपयुक्त स्थान है आपको बंदरगाह मिल जाएंगे, जहां जहाज को जो है लाया जा सकता था और उसमें से सामान उतारा जा सकता था पोर्ट पर। अब यहाँ जैसे राजस्थान है तो ऐसा तो नहीं है कि कोई पूछे कि यहाँ बंदरगाह था कि नहीं क्या, बंदरगाह होगा कहाँ से, क्योंकि जो समुद्री सीमा है वो राजस्थान के नहीं लगती। यहाँ दूर दूर से आए जहाजों से सामान उतारे जाते थे। यहाँ ईंटों से बना एक ढांचा मिला है जो संभवतः गोदाम रहा हो। यहाँ भूमध्य सागरीय क्षेत्र के एम्फोरा जैसे पात्र मिले हैं। इनमें शराब या तेल जैसे तरल पदार्थ रखे जा सकते हैं। इसमें दोनों तरफ से पकड़ने के लिए हत्थे लगे हैं। साथ ही यहाँ एरेटाइन जैसे मुहर लगे लाल चमकदार बर्तन भी मिलते हैं। इन्हें इटली के एक शहर के नाम पर एरेटाइन पात्र के नाम से जाना जाता है। इससे मोहर लगे सांचे पर गिल्ली चिकनी मिट्टी को दबाकर बनाया जाता है। और कुछ ऐसे बर्तन मिले हैं जिनका डिजाइन तो रोम था, रोम का था, किंतु वे यहीं बनाए जाते थे। यहाँ रोमन लैंप, शीशे के बर्तन और रतन भी मिले हैं। छोटे छोटे कुंड मिले हैं जो संभवतः कपड़े के रंगाई के पात्र रहे होंगे। यहाँ पर शीशे और अर्ध बहुमूल्य पत्थरों से मनके बनाने के पर्याप्त साक्ष्य मिले हैं। तो ये कुछ जानकारियां हैं। और बाकी अभिलेखित मिट्टी के बर्तन, कई बर्तनों पर ब्राह्मी लिपि में अभिलेख मिले हैं। प्रारंभ में तमिल भाषा के लिए इसी लिपि का प्रयोग किया जाता था, इसलिए इन्हें तमिल ब्राह्मी अभिलेख भी कहा जाता है। तो लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि जो सारी भाषाएं वगैरह लिपियां हैं वो ब्राह्मी से निकली है लिपियां जो भी हम देखते हैं, ए लिख के भी उसमें दिखाया था। अब अन्यत्र में क्या क्या है? मानचित्र छह प्रश्न चौरासी में रोम को ढूंढो। यह यूरोप के सबसे पुराने शहरों में से एक है। इसका विकास लगभग तभी हुआ जब गंगा के मैदान के शहर बस रहे थे भारत में। रोम एक बहुत बड़े साम्राज्य की राजधानी था। यह यूरोप, उत्तरी अफ्रीका और पश्चिमी एशिया तक फैला साम्राज्य था। इसके सबसे महत्वपूर्ण शासकों में से एक ऑगस्टस ने करीब 2000 साल पहले शासन किया था। उसने कहा था कि रोम ईंटों का शहर था जिसे मैंने संगमरमर का बनवाया। ऑगस्टस और उसके बाद के शासकों ने कई मंदिर और महल भी बनवाए।
ऑगस्टस ने बड़े बड़े रंगमंडल यानी एम्पी थिएटर बनवाए, जिसमें चारों तरफ दर्शकों के बैठने की सीढ़ीनुमा जगह होती थी। यहाँ लोग विभिन्न प्रकार के कार्यक्रम देख सकते थे। उन्होंने स्नानागार भी बनवाए जहाँ स्त्रियों और पुरुषों के लिए अलग अलग समय निर्धारित थे और आराम करते थे। बड़े बड़े जलवाही सेतु जलवाही सेतु एक्वाडक्ट के जरिए शहर के स्नानागारों, फुहारों और गुसलखानों के लिए पानी लाया जाता था। तो ये देखिए इस प्रकार से ये पानी लाया जाए, ये एक बना हुआ है एक्वाडक्ट। अब ये खाली जगहों को भरो, ये प्रश्न आपको भरने हैं। तमिल में बड़े भूस्वामी को क्या कहते थे? ग्राम भोजकों की जमीन प्राय किसके द्वारा खेती की जाती थी? तमिल में हलवाई को क्या कहते थे? और देखिए हलवाहे का वो हलवाई मत समझ लेना आप, वो जो मिठाइयां बनाता है वो हलवाहे, हल को वहने वाले, हल तो उससे बना है हलवाहे। कईयों के दिमाग में वो चल रहा होगा कि हलवाई कहां से आ गया, वो हलवाई नहीं है ये जो मिठाइयां बनाता है दुकान पे बैठता है वो नहीं। अधिकांश गृहपति क्या होते थे, तो वो इसमें लिखना है। सही जवाब ढूंढो, ये प्रश्न है वलयकूप का उपयोग, जो मैंने आपको ऊपर बताया था थोड़ी देर पहले। तो वलयकूप का जो उपयोग है वो किसके लिए होता था? नहाने के लिए, कपड़े धोने, सिंचाई के लिए, जल निकास के लिए। इसका सही उत्तर होगा जल निकास के लिए। आहत सिक्के जो हैं वो क्या होते थे, किसके बने होते थे? तो चांदी सोने के। तो ये चैप्टर आपका कंप्लीट होता है। नेक्स्ट है व्यापारी राजा और तीर्थयात्री, तो ये हम नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।